आपने कभी ये सोचा है कि अगर आप जब भी Blogger में यहाँ पे जो इमेज इंसर्ट का ऑप्शन दिया है इस पे क्लिक करके जब भी कोई इमेज आप अपने डेस्कटॉप से अपलोड करते हैं इसमें, तो वो इमेज जाता कहाँ पे है? और अगर आपने कोई इमेज, जैसे कि यहाँ पे मैंने एक इमेज अपलोड कर रखा है, तो ये इमेज एक्चुअली स्टोर कहाँ होके रखा है? आप सबको पता है कि कोई भी चीज़ जो इंटरनेट पे है वो चीज़ क्या है, जैसे कि ये भी यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं वो सब चीज़ें कहीं ना कहीं होस्ट होके रखी है, तभी जाके कोई यूज़र इंटरनेट में कोई भी चीज़ जो अवेलेबल है उसको एक्सेस कर पाता है। क्योंकि सर्वर क्या होना चाहिए, 24/7 मतलब ऑनलाइन यानी कि ऑन होना चाहिए, तब जाके ही वो वेबसाइट पे जितनी चीज़ें हैं उसको यूज़र्स इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे अब ये इमेज हो गया या फिर ये जो टेक्स्ट फाइल्स है, वो सारी चीज़ें कहाँ होते हैं, किसी सर्वर में स्टोर होता है। तो उसी तरह से तो ये जो इमेज है, जो Blogger में आप जो भी इमेज यहाँ से अपलोड करते हैं वो इमेज कहाँ पे स्टोर होता है। अगर आपने कोई इमेज गलती से अपलोड कर दिया लेकिन आप उसे Blogger पोस्ट में इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो उस तरह के फ़ोटोज़ को आप कैसे डिलीट कर सकते हैं, या फिर ये फ़ोटो एक्चुअली होता कहाँ है, ये अगर पता चल जाए तभी तो हम इसको डिलीट कर सकते हैं। तो बहुत लोग सोचते होंगे कि यहाँ पे जो इंसर्ट ऑप्शन है वहाँ से यहाँ पे Blogger का ऑप्शन दिख जाता है, यहाँ पे Blogger का ऑप्शन दिख जाता है, आप यहाँ पे क्लिक करके उस फोटो को बस देख सकते हैं, उसे आप मैनेज नहीं कर सकते, यानी कि आप उसे डिलीट नहीं कर सकते। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जितने भी OnTeque में मैंने फ़ोटोज़ आज तक डाले हैं सारे फ़ोटोज़ यहाँ पे शो कर रहे हैं, बट मैं यहाँ से सिर्फ सेलेक्ट करके यहाँ पे मैं इंसर्ट कर सकता हूँ इस ब्लॉग पोस्ट के अंदर, बट मैं यहाँ से कोई भी फ़ोटो को ना तो डिलीट कर सकता हूँ और ना ही डाउनलोड कर सकता हूँ। और यहाँ पे सिर्फ आपको वही फ़ोटोज़ दिखाएंगे जो क्या है कि जैसे कि अगर आप इसी अकाउंट पे अगर आपने बहुत सारे Blogger साइट को डोमेन ले रखा है फ्री वाले, तो क्या होगा कि यहाँ इस ऑप्शन से आपको खोलने से बस इसी डोमेन में जो फोटो अपलोडेड है वो सब दिखाएंगे। और यहाँ पे जो ऑप्शन है from Google archive album archive, यहाँ पे क्लिक करने से आपको फाइल्स दिखाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इतने सारे मैंने साइट्स के अलग अलग साइट्स के हैं जो अलग अलग मैंने फ़ोटोज़ अपलोड कर रखा है। तो इस सब को यहाँ से भी आप सिर्फ इनको देख सकते हैं, इसको यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं, बट आप इसे डाउनलोड भी नहीं कर सकते और ना ही इसे आप डिलीट कर सकते हैं। तो ये एक्चुअली इसका जो मेन सोर्स फाइल है या फिर ये मेन किस जगह पे स्टोर होके रखा है, तो वो आप कैसे वहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं और कैसे आप उसे डिलीट कर सकते हैं, तो चलिए वो देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में एक link मिलेगा, उस link पे आपको क्लिक करना है। link पे क्लिक करने के बाद आप इस पोस्ट पे आ जाएंगे। इस पोस्ट में क्या करना है, आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे जो थर्ड स्टेप है उसमें आपको दिख रहा होगा गूगल album archive का। तो यहाँ पे आप एक link मैंने दे रखा है, तो उस link पे आपको क्लिक करना है। तो मैं यहाँ से न्यू टैब में खोल लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं न्यू टैब में मैंने खोलने के बाद यहाँ पे मैं आ गया हूँ।
और ये मेरे कुछ फ़ोटोज़ है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा फ़ोटोज़ फ्रॉम Blogger। तो आपको क्या करना है, सिंपली इस पर क्लिक करना है। तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जितना साइट होगा, जिस जिस साइट से फ़ोटो अपलोड हुआ होगा उस साइट के नाम से आपको यहाँ पे फोल्डर्स देखने को मिल जाएंगे। तो आपका जो नाम होगा, जैसे आप आत्मजीवनी का आप देख सकते हैं, the biotic world का है। तो मान लीजिए इस तरह से आपका जो फोल्डर्स दिखाएगा। और आपको तो अपनी वेबसाइट का नाम तो पता होगा एटलीस्ट Blogger का। तो उस साइट का जो फोल्डर होगा उसमें आपको क्लिक करना है। वहाँ पे आप सारे फोटोज़ दिख जाएंगे जो उस साइट के Blogger पे अपलोड किए होंगे। तो यहाँ से आप उसे मैनेज कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो अगर आपको यहाँ से कोई फ़ोटो डाउनलोड या फिर डिलीट करना है तो आपको सिंपली क्या करना है, उस फोटो पे एक बार क्लिक करना है और आपको यहाँ पे साइट पे इंफॉर्मेशन का ऑप्शन डिटेल्स देख सकते हैं, कब अपलोड हुआ था, क्या नाम है या फिर कौन सा फॉर्मेट है, ये सब देख सकते हैं। लेकिन आप यहाँ पे 3 डॉट पे अगर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ से डिलीट का ऑप्शन और डाउनलोड का ऑप्शन दोनों ही ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप किसी भी Blogger पोस्ट में लगे हुए इमेज को या तो डिलीट या फिर डाउनलोड कर सकते हैं। आप अगर डायरेक्टली पोस्ट से कोई फ़ोटो डिलीट कर देते हैं तो वो यहाँ से डिलीट नहीं होता है। अगर मान लीजिए ये मैंने पोस्ट खोला और ये पोस्ट का ये फ़ोटो यहाँ से मैंने रिमूव कर दिया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो यहाँ से भी डिलीट हो जाए। और अगर आपने यहाँ से डिलीट नहीं किया तो आपका स्टोरेज भरते जाएगा और जिस दिन स्टोरेज ज़्यादा हो जाएगा, फुल हो जाएगा, उस दिन क्या होगा, आपका साइट का स्पीड भी बहुत स्लो हो जाएगा। तो फटाफट आप इसको चेकआउट करके link पे क्लिक करके फटाफट आए और जो अननेसेसरी फ़ोटोज़ है आप उसे डिलीट कर लीजिए।